नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel rj nursing academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले एक परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी के बारे में, जिसमें ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है, क्वालिफिकेशंस कितना रहने वाला है, प्लस आपका जो सैलरी पैकेज इसमें रहने वाला है वो है 75,000 के समथिंग आपका परमानेंट सैलरी पैकेज ही रहने वाला पर मंथ के हिसाब से। और देन इसका फीस कितना रहने वाला है, प्लस आपको फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, फीस का पेमेंट आपको किस आधार पे करना है, फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करना है या ऑफलाइन अप्लाई करना है, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करेगा। तो फ्रेंड्स, वैकेंसी को North Eastern Institute of the Ayurveda and Homeopathy के द्वारा निकाला गया है, जो कि एक परमानेंट वैकेंसी है। और इस वेबसाइट पे सबसे पहले आपको आना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। देन इसको धीरे धीरे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने पे जो व्हाट्स न्यू का जो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसमें जो स्क्रॉल हो रहा है जो पेज, इसमें अभी रेगुलर वैकेंसी जो परमानेंट वैकेंसी है उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिखाई देने वाला है, जिसके अंदर आपको क्लिक करना है और इसका नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जिसमें सबसे पहले यहाँ पे दिया गया आप देख सकते हो जो पॉइंट है vacancy of the non teaching regular basis जो पोस्ट यहाँ पे दिखाई दे रही है। ऑप्शंस पे क्लिक करते हो तो एक एडवर्टाइजमेंट आपके पास यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में इसमें जो सारा डिटेल दिया गया वो मैं आपको कंप्लीट तरीके से बता देता हूँ। तो वैकेंसी ये वाली रहने वाली है, vacancy for the non teaching position for regular basis रहने वाली है, जो कि परमानेंट वैकेंसी है, जिसमें ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकता है। GNM BSc nursing, okay, GNM BSc nursing और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग को जो कैंडिडेट्स हैं वो सारे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब जो भी कंडीशन है वो मैं आपको एडवर्टाइजमेंट के अंदर बता देता हूँ। ये वैकेंसी परमानेंट वैकेंसी का नोटिफिकेशन है, जिसको North Eastern Institute of the Ayurveda Homeopathy के द्वारा रिक्रूट किया गया है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो, जिसमें माउडिया शिलोंग मेघालय की वैकेंसी रहने वाली है, जो कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पे रहने वाली है नर्सिंग ऑफिसर की, जिसको आपको कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ। पहले बात करते हैं कितनी वैकेंसी है, इसमें अदर पोस्ट और भी रहने वाली है, बट ओनली बात करेंगे नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी के बारे में, जो कि परमानेंट वैकेंसी है, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स कैसे अप्लाई कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वैकेंसी जो कि नर्सिंग ऑफिसर की है, यहाँ पे आप देख सकते हो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी 4600 ग्रेड पे आपका यहाँ पे रहने वाला है, जिसका बेसिक 9300 से 34800 यहाँ पे रहने वाला है। ओबीसी की यहाँ पे 3 पोस्ट रहने वाली है, जिसमें ओबीसी के जो कैंडिडेट्स हैं वही अप्लाई कर सकते हैं। 30 ईयर इसका ला एज लिमिट रखा गया है। असेंशियल क्वालिफिकेशंस की अगर बात करें तो BSc honours in the nursing, BSc nursing from the Indian Nursing Council या कोई से भी इंस्टीट्यूट से हो, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग जिनके पास में registered as a nurse and midwife with state या इंडियन नर्सिंग काउंसिल का आपके पास में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। मतलब कोई से भी स्टेट का अगर रजिस्ट्रेशन है तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है। और बीएससी नर्सिंग यदि आयुष से कर रखा है तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है। Then diploma in the general and nursing and midwife from Indian Nursing Council या recognised institutions board of the council होना चाहिए। जीएनएम के कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देन इसके अंदर जीएनएम के जो कैंडिडेट्स हैं उनको two year experience minimum twenty five bedded hospital after acquiring the educational qualifications जो है उसका बाद में आपका टू साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। देन सेकंड एक और दी गई है diploma in the nursing and pharmacy of the AYUSH and registered in the respective states Indian AYUSH Nursing Council से होना चाहिए। दो साल का एक्सपीरियंस आपको मिनिमम 25 बेडेड इसमें भी होना जरूरी है। तो ये इसमें क्वालिफिकेशंस दी गई है जो कि सारी दी गई है कि BSc nursing, post basic BSc nursing और बीएससी नर्सिंग आयुष से की हुई हो या जीएनएम किए हुए कैंडिडेट्स, जो सारे कैंडिडेट्स हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो जो क्वालिफिकेशंस इसमें रखी गई है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, जैसा कि आप इसमें देख सकते हो, एक परमानेंट वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें अगर इसकी जनरल इन्फॉर्मेशंस और कंडीशंस के बारे में बात करें कि फॉर्म को आपको कैसे अप्लाई करना है, तो applicants are advised to read all the instructions carefully before sending their applications. Applications form को आपको ऑफलाइन सेंड करना है और ऑफलाइन सेंड करने के लिए आपको इसका एप्लीकेशंस को सबसे पहले डाउनलोड करना है। देन उसके बाद में आपको जो फॉर्म है उसको फिलअप कर लेना है। फॉर्म को फिलअप करने से पहले एक बार आपको जो एडवर्टाइजमेंट है इसको डाउनलोड करना है या Telegram channel RJ nursing academy जिसमें जाके आपको उसको डाउनलोड कर लेना है। देन उसके बाद में जो भी टर्म कंडीशंस दी गई आपकी एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है उसको मैच कर लेना है। देन उसके बाद में आपको फॉर्म को अप्लाई कर देना है। फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। एज रिलैक्सेशन के बारे में अगर बात करें तो एज रिलैक्सेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के आधार पे आपको मिलने वाला है वही एज रिलैक्सेशन यहाँ पे भी आपको मिलने वाला है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का रहने वाला है। और इसके अंदर एस सी एस टी और पी एस जो भी कैंडिडेट्स ओबीसी कैंडिडेट्स रहने वाले उनको बस सर्टिफिकेट्स है जो रहने वाला है कास्ट सर्टिफिकेट्स वो आपको इसमें लगा के भेजना है। Date of the determining the upper age limits वो आप इसमें देख सकते हो। रिजर्वेशंस की बात करें तो मैंने पहले आपको बता दिया है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के आधार पर रिजर्वेशन है वो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। अदर कंडीशंस की अगर बात करें तो applicant must citizens of the India का सिटीजन्स होना चाहिए। Then on appli all applicants must fulfil the essential requirement of the post और other conditions in the on the last date of the receipt of the applications आपको यहाँ पे भेज देना है।
In case of the post specified filled in the deputation failing in the direct recruitment या कॉन्ट्रैक्ट, ये अपने काम का नहीं है, तो आपको जो काम का चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ। यदि आप अभी प्रेजेंट टाइम में दूसरी जगह वर्क कर रहे हो, कोई भी एम्स में, ई एस आई सी या अदर कोई भी डिपार्टमेंट में, तो आप उसका नो ऑब्जेक्शन जो सर्टिफिकेट्स है वो यहाँ पे मेंशन करके इसमें साथ में भेज देना है। देन इसका जो लास्ट डेट रहने वाला 45 दिन का टाइम है, जिससे आपको फॉर्म को डाउनलोड करके कंप्लीट फिलअप करके भेज देना है। फीस की अगर बात करें तो यहाँ पे जो ग्रेड पे छियासठ सौ जो ग्रेड पे है उनका अलग फीस रहने वाला है। देन जो ग्रेड पे 1900 से 4600 तक का जो ग्रेड पे जिसमें नर्सिंग ऑफिसर्स भी आ जाते हैं, तो उनका यहाँ पर फीस जनरल और ओबीसी जो कैंडिडेट्स है उनके उनके लिए पाँच सौ रुपये, एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए ढाई सौ रुपये यहाँ पर फीस रखी गई है। फीस का पेमेंट आपको किस आधार पे करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। No application fees for the PH candidates के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं रहने वाली है। Then non a non refundable fees in the form of bank demand draft के माध्यम से आपको फीस का पेमेंट करना है। Director North Eastern Institute of the Ayurveda Homeopathy का जो नाम है इसके आधार पर शिलोंग, जिसके आधार पर आपको पेमेंट करना है। ऑन बैक साइड, और पेमेंट का जो, जो आपको डीडी बनाना है उसके बैक साइड में क्या लिखना है, back side of the demand draft candidate must mention candidate name, category और पोस्ट अप्लाई। कैंडिडेट का नाम, कैटेगरी और किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है वो आपको डीडी के पीछे की साइड में लिख देना है। एस सी, एस टी और ओबीसी, पीएच और ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट्स है उनको यहाँ पे अपना जो सर्टिफिकेट्स है वो सर्टिफिकेट्स अटैच करके फॉर्म के साथ में भेजना है। देन लास्ट डेट की अगर इसमें बात करें तो लास्ट डेट आपका यहाँ पे रखा गया है कि लास्ट डेट फिर 45 days from the date of the publication of the advertisement in the employment news. Employment news के अंदर अप्लाई जो न्यूज न्यूज़पेपर में अंदर जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके बाद में 45 डेज का यहाँ पे टाइम रखा गया है। तो 45 डेज के अंदर अंदर आपको फॉर्म को सेंड कर देना है। How to apply, apply कैसे कर देना है, तो इसका सबसे पहले फॉर्म को डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, या Telegram channel से आप फॉर्म को भी डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। देन उसके बाद में आपको क्या करना है, फॉर्म को जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको निकालना है। निकालने के बाद में कंप्लीटली उसको फिलअप करना है, किस आधार पे वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपको Telegram चैनल पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, जिसका नाम rj nursingacademy के नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है। उसमें जाके आपको ये फॉर्म को डाउनलोड करना है। देन आपको अपनी जो पूरी डिटेल है, नेम ऑफ द पोस्ट जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, देन सीरियल नंबर प्लस किस पोस्ट के सीरियल नंबर है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है, अपना फोटो लगाना है, फुल नेम जो भी अपनी मेंशन जो पर्सनल डिटेल है, एजुकेशनल डिटेल है, क्वालिफिकेशंस डिटेल है, tenth twelfth degree diploma master PhD जो भी है सारा अपने को इसमें मेंशन कर देना है। जो भी एक्सपीरियंस है वो भी मेंशन करना है। डीडी का नंबर भी यहाँ पे दिया गया है वो भी आपको यहाँ पे मेंशन करना है। देन इसके बाद में आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर सारा सेंट्रल गवर्नमेंट का जो भी इसमें दिया गया है सब कुछ इसमें मेंशन करके आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट फिलअप करके रख देना है। देन इसके बाद में आपको क्या करना है, अपने जो भी सारे असेंशियल क्वालिफिकेशंस प्लस जो कास्ट सर्टिफिकेट्स है, आधार कार्ड, पेन जो भी है वो सब कंप्लीट करके अपने उनको सेल्फ अटेस्टेड कर देना है। सेल्फ अटेस्टेड करने के बाद में फॉर्म के साथ में उसको अटैच कर लेना है। देन एक लिफाफा लेना है, लिफाफे के अंदर उस फॉर्म को प्लस जो भी डॉक्यूमेंट्स है सबको अटैच करके रख देना है। देन उसके बाद में जो लिफाफे के ऊपर आपको लिखना है applications for the post of nursing officer. Then serial number जो इस पोस्ट में रखा गया वो सीरियल नंबर यहाँ पे मेंशन करके आपको ऐसे करके अपना एड्रेस इसमें लिख के और उसको स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर देना है। तो इस आधार पे आपको फॉर्म को अप्लाई कर देना है और इसका जो एड्रेस है वो आप देख सकते हो, the director North Eastern Institute of the Ayurveda and Homeopathy Shillong Meghalaya seven nine three zero one eight जो एड्रेस इसमें दिया गया है उसमें आपको सेंड कर देना है। तो सारा आपको सेंड करना है, कंप्लीट कंप्लीट इसको फॉर्म को सेंड करना है, सिग्नेचर देना है, नहीं तो आपको फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये थी इस वैकेंसी के बारे में कंप्लीट डिटेल। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ comment बॉक्स में ज़रूर comment करें, जिससे कि रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद फ्रेंड्स।